So hello दोस्तों, की हाल चाल तो डिस आ रहे हैं रहा, एक काफितो स्वागत है, मेरिक नवी वीडियोज So guys, जैसा कि इस वीडियो के thumbnail पे आप देख क्या है हो, इस वीडियो में हम क्या बात करेंगे, बात करेंगे उत्रांचल युनिवरसिटी के बारे में तो बहुत सारे बच्चों को अच्छे रीजन में बताओ, देरादून के आसपास कोई उनिवरसिटी जहां पे अच्छे इंवायरमेंट में, एक अच्छी लोकेशन पे तो आपके लिए ढूंड के ला चुक है एक ऐसी उनिवरसिटी, जिसका नाम है उत्रांचल युनिवरसिटी, यहां से आपको पूरी डिटेल बताओंगा कि अगर आप यहां पे करना चाहिए MBA, तो आपको क्या-क्या सिस्टम रहेगा, यहां पर क्या एवरेज प्लेस्मे थोड़ा उत्रांचल युवरसिटी के बार में डिसकस करेंगे, कि उत्रांचल युवरसिटी कब इस्टाबलीश होई, कहां पर यहां पर लोकेशन क्या है, क्या से कौन-कौन सी रैंकिंग दर, कैसे आप यहां पे पहुंच सकते हैं, MBA की फीश्ट्रक्चर क्या रहेने वा बात करें तो 150 से 200 के बीच में इंजिनिंग के बारे में एक्रिडेशन की बात करें तो MBA अप्रूवड है ना कि A प्लेस ग्रेड उनिवस्टी है UGC अप्रूवड है बार कॉंसिल आफ इंडिया से भी अप्रूवड है एरपोर्ट से ठीक है दैरादुन एरपोर्ट से 15 किलोमेटर है दैरादुन रेल वेस्टेशन से है तो connectivity भी काफी अच्छी है बहुत इजली आप यहाँ पे पहुंच सकते है बहुत ही अच्छी और बड़ी उनिवस्टी है जो आज जहाँ पे आपको पढ़ने के लिए काफी अच्छा रह सकता है admission process काफी जहाँ सिंपल है कोई आपको अतर exam ने देना ठीक है सिरफ आपको register करना है नीचे description में दिये गए लिंक से form fill up करना है अपनी सारी details वगयरा डालनी है अगर आप eligible होंगे तो fees payment करनी और आपकी admission है जो done हो जाएगी कोई भी अलग चीज आपको देने के जुरुतनी admission process और भी जाए detail में discuss करेंगे जब MBA के बारे में पूरा पहले detail में discuss कर लेते है फिर उसके बाद यहाँ पर आपको admission process भी बता दूँगा अच्छे से ताकि आपको समझाए जो सबसे पहले हम अगर बात करें यहाँ पर जो MBA offer की जाती है MBA की specialization भी offer की जाती है अगर आप करना चाहिए तो सबसे पहले जो यहाँ पर आती है यहाँ पे na scholarship भी काफी जाद offer की जाती है अगर आपकी graduation में 90% से जादा marks है तो आपको first category की scholarship मिलती है जिसमें आपको 30,000 का फायदा मिलता है 80 से 90 की बीच में marks है तो आपको 20,000 रुपीज की scholarship मिलती है 70 से 80 की बीच में marks है 80% के बीच माख से तो आपको 10,000 के scholarship मिलती है और 70% से अगर आपकी graduation में कम है तो कोई भी आपको scholarship नहीं मिलती है तो मैं आपको यहाँ पर बताये तो कि एक semester की आपकी fees है जो रहने वाली है जो net fees आपकी रहेगी अगर आपको कोई भी scholarship यहाँ पर नहीं मिलती है लेकिन अगर आप 3rd category की scholarship में आते हैं तो आपको देनी है 2,11,000 रुपे 2nd category में आते हैं देनी है 1,90,000 रुपे और 1st category के scholarship में आते हैं तो आपको मिलती है 1,70,000 रुपे तो मैं consider कर रहा हूँ कि आपको कोई भी scholarship नहीं मिल रही है, तो उत्राखंट के जो बच्चे हैं, उनकी एक साल की जो फीस रहेगी, दो लाग तीस अजार रुपे रहेगी, और दो साल की फीस आप कहे रखते हैं, उसके बाले अगर हम बात करें, जो उत्राखंट के बाहर के बच्चे हैं, उनके अगर कोई भी scholarship नहीं मिलती है, scholarship amount सेम है, अगर आपके मतलब की 90% से जाधा marks है graduation में, तो आपको जो scholarship मिलती है, 33,000 रुपीस के मिलती है, और अगर आपके यहाँ पे 80 से 90 की बीच में marks है, तो आपको 22,000 की scholarship मिलती है, ऐसे गर के, तो यहाँ पे भी चार केटे गरीद है, यहाँ पर फर्स समेश्टर की जो आपकी फीस रहने वाली है, बिना किसी scholarship की 1,10,000 रुपे रहने वाली है, और इसी तरह अगर आप सेकेंड समेश्टर की फीस की बात करें, तो वहाँ पे भी आपकी जो रहने वाली है, 1,10,000 रुपे, अधर फीस यहाँ पे जो आप calculate करने वाले है, अधर फीस यहाँ पे आपको पूरी दे रखी है, कि आपको कितनी जो enrollment फीस देनी, admission फीस 10,000 रुपे, enrollment फीस आपकी 2,000 रुपे, ठीक है, caution फीस आपकी 2,000 रुपे, examination फीस आपकी 4,600 रहने वाली है, library की 800 रुपे फीस देने वाली है, तो total 8,000 रुपे आपकी हो जाएंगे, optional फीस ठीक है, optional फीस आपकी hostel मैसी यह सब मिला के, total आपकी जो फीस यहाँ पे बन जाती है, यह आपको calculate कर सकते हैं, फीस structure अगर हम यहाँ पे बात करेगी, जो उत्राखंट के बाहर के बच्चे हैं, उनके लिए आपके जो रहने वाले 2,51,000 रुपे, मतलब उनकी भी जो 5,00,000 रुपे में, यहाँ पे जो फीस बनी थी 5,00,000 से थोड़ी सी कम है, लेकिन इंडिया जो उत्राखंट के बाहर के बच्चे है, उनके लिए जो MBA की फीस रहने वाली academic फीस, वो रहेगी अप्रॉक्सिमेट 5,00,000 रुपे, पूरी 5,00,000,000 रुपे, प्लस 2,00,000,000 रुपे आप कह सकते हैं कि हॉस्टल फीस, तो अप्रॉक्सिमेट 6,00,000,000 रुपे में आपकी टोटल MBA जो यहाँ से कम्प्लीट हो जाएगी, जिसमें आपका रहना, खाना, पीना, सब कुछ इंक्लूड होगा, admission process की बात करें, तो यहाँ पर सिम्पल सा admission process आपका, यहाँ पर eligibility criteria दिखाता हूँ, जिस भी बच्चे ने graduation degree पास कर रुखे है, हो यहाँ पर admission ने के लिए eligible है, minimum आपके 50% marks होने चीए, अगर आप जन्नक के degree से belong करते हैं, 45% अगर आप STST से हैं, और आपके यहाँ पर सिम्पल यह admission, direct admission हो जाएगा, तो उन में से आपको कोई भी, आपको मैजज़, आपको मैज़, अगर आपने कोई exam दे रखा है, तो इनके आप जो उस quality पर जो अपने क्या बोलते हैं, अगर आप एलिजिबल होंगे, यहाँ पर एडमिशन लेने के लिए, तो अगर आप यहाँ पर एडमिशन लेना चाहते हैं, तो जल्दी से जल्दी एडमिशन लेने क्योंकि यहाँ पर जो student quota, मतलब यहाँ पर जो student intake है, वो limited रहता है, उसमें से भी student intake 40% हो उत्राखन के बच्चों का यह है, तो बाहर बाले बच्चों के लिए काफी कम जारा seats बचती है, तो अगर आप admission लेने चाहते हैं, जल्दी से जल्दी एडमिशन ले सकते हैं, semester की बात करें, तो यहाँ पर आपको पूरा curriculum बता रखा है कि पहले आपको पहले semester में यहाँ पर साथ subjects रहेंगे, second semester में आपको साथ subjects रहेंगे, तो सारे subjects वगएरा वो भी सारे आपको बता रखें कि आप क्या देखते हैं, recruiters की बात करें, तो top recruiters इनके जो है, Accenture, Amazon ठीक है, L&T, उसके बाद Reddish वर्चुगार भी गए, मार्स recruiter companies जैसे की Wipro, Capgemini वो भी यहाँ पर आ रहे है, उसके बाद product based companies, तो mostly सारी companies जितनी भी आप imagine कर सकते हैं, यहाँ पर placement के लिए आ रहे है, तो average package जो यहाँ पर चल रहे है, 4-5 लाग रुपे का चल रहे है, बात करें, अगर MBA की 4-5 लाग रुपे का average package चल रहे है, highest package की बात करें, 12-13 लाग, 12-13 लाग का highest package आज तक गया है, companies ऐसी भी आ रहे हैं, जो की 20-25 लाग का package यहाँ पर offer कर रहे हैं, लेकिन जो बच्चे हैं, वो उस package को crack नहीं कर पा रहे हैं, तो अगर आप यहाँ पर चाहें, तो काफी कम पैसे में अपनी MBA भी complete कर सकते हैं, और आप काफी अच्छी location पर जैसे दहरादून जैसे शेहर में पढ़ सकते हैं, पहाडों से गिरे होए होंगे, जहाँ पर आपका atmosphere काफी चरहेगा, campus काफी बड़ा है, average placement भी worth है, अगर आप मतलब यहाँ पर 4-5 लाग रुपे लगा रहे हैं, तो 2 साल में आप अपने 10 लाग रुपे recover कर लेते हो, जिसे कि return of investment approximate 1.5x हो जाती है, तो वो काफी अच्छा factor रहता है, कि अगर आप यहाँ पर जितने पैसे आपने लगाए हैं, उतने भी अगर आप same साल में recover कर लो, तो वो भी return of investment काफी अच्छी रहती है, तो अगर आप यहाँ पे admission लेना चाहते हैं, तो वैसे तो काफी जादा affordable है, university भी, तो scholarship भी अगर आपको मिल रही है, अगर आपने graduation में अच्छा score किया हुआ है, तो यहाँ पे आपके placement के chances काफी जादा अच्छे हैं, क्योंकि यहाँ पे student intake कम रहेगा, student intake कम रहेगा, तो teachers आपके ओपर जादा focus करेंगे, companies अच्छे अच्छी आ रहे हैं, जो अच्छे अच्छे package offer करेंगे, तो यहाँ पे आपको placement मिलने के chances हैं, जो काफी जादा बढ़ जाते हैं, लेकिन उसके साथ आपको यह ध्यान ज़रूर रखना है, कि आपका previous academic record अच्छा होना चाहिए, अगर आप यहाँ पे अच्छी placement लेना चाहते हैं, जैसे कि 10th, 12th और डिग्री आपका previous academic record अच्छा होना चाहिए, फिर से आपको बताएं तो कैसे आपका apply करना है, नीचे discussion में दिए गया है, डिरेक्ट लिंक application form का जो आप फिल कर सकते है, document submission करनी है, और आपको अपनी fees payment करनी है, और आपके admission यहाँ पे done हो जाएगी, तो I hope मैंने आपको सारी information शेयर कर दी होगी, ठीक है, अगर आपको फिर भी कोई doubt है, MBA से लेटर नीचे मुझे के comments अगर मैं पूछ सकते हो, मिलते हैं शेकली किस वीडियो में तब तक के लिए, बाई बाई